मेरे मां जी बन जाओ, मेरी नाव चला जाओ, रोते को बाबा शाँ, दुंगले लगा जाओ ये भजन मुझे याद है, तीन जन्वरी 2016 को लिखा था, भजन किर्टन 2014 में मैंने छोड़ दिये थे, 2015 में, और जब शुरुआत की, तो पहला भजन ये लिखा, तीन जन्वरी 2016, और 26 जन्वरी 2016 को सूरत में जो बाबा शाम का मंदिर है, उसके लिए महायक्य हुआ था, उसमें मुझे जाने का मौका मिला था, मेरी जिन्दगी बदल गई उसे एक किर्टन से, वो 26 जन्वरी 2016 थी, जब कनहिया मित्तल को 10-20 हजार लोग जानते थे, लेकिन गिने चुने 3 सालों के अंदर, बाबा शाम ने लाखों क्या करोडों भक्तों के दिलों तक भाचा दिया, उसकडी का पहला बजन सुना रहा हूँ, तब बिगनिगा उप कनहिया मित्तल, 2016 थी, तूने थामा था, बुला था, अबना छोड़ूंगा, आज फिर से तेरी जरूरत है, जो छोड़ोगे तो मैं रो दूँगा, आईए, एक घंटा मैं शमा चाहूंगा, शाम सेवा समिती से, ये तार जो है वो जुड़ गई है, अब मैं हूँ और मेरा सामरा है, मेरी गुजारिश आप से, प्रेम से सुनते रहेगा जो बाता रहूँगा, आज दो, हुआ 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 ह प्रेमियों यह आदा घंटा है अगर आपके इस पास सब कुछ है तो उसके लिए मांग लेना जो कुछ चाता है लेकिनी साथे घंटे में मिलेगा जरूर मेरी गरंटी है आपसे बाबा को देखते रहना कोई भी फीट करके मत बैठना देखकर गाना की बाबा हारा हूँ बाबा पर तुझ पे भरोसा है जीतों का एक दिन मेरा दिल ये कहता है मेरे मा जी बन जाओ मेरी नाम चला जाओ रोते को बाबा शाँ तुम गले लगा जाओ के सलेघा जाबा जाबां खुम पे flexण तुम आग कैसे ह लोता आग जाओा हारा हाराूत हारा जाओा जाओ हारा आग हारा जाव हारा जाओ मैंने कहा था मैंने सुना है तू पिकड़ी बनाता बिन बोले भगतों की नाव चलाता क्या क्या किस से सुनाऊं साब आपको हिसार कपड़े का व्यापारी छोटी सी दुकान साड़ी की रोज का हजार दो हजार रुपे का गल्ला बेटी का रिष्टा करने निकला तो लड़के वालों ने पचास हजार रुपया नगदी मांग लिया बेटी बोज नहीं हो पिसाप बेटी को बोज दहेच के लाजची लोग बना देते हैं बेटी बोज नहीं होते हैं उगाय जाते हैं बेटे उग जाती हैं बेटियां पढ़ाय जाते हैं बेटे पढ़ जाती हैं बेटियां लाड लडाय जाते हैं बेटे लाड लड जाती हैं बेटियां उड़ाये जाते हैं बेटे, परकल्पना चावला जैसी उड़ जाती है बेटिया साथ, बेटियां बोज नहीं होती, लड़के वालों ने शर्च रखी, अगर साथ में दिन पचास हजार आ गए तो रिष्टा पक्का, नहीं तो रिष्टा, तोड़ देंगे, बाबा का पक्क प्रेमी था, कुछ नहीं सोचा, बोला आप साथ दिन कहते हो, मैं पांचवे दिन दे जाओंगा, जैब मैं फुटी-कोडी नहीं, लेकिन भरोसा, खाबा का, घर पर आया, धरम पत्नी को बोला, मैं रिष्टा टैकर आया पिटिया का, और साथ में दिन पचास हजार मांगे मैंने पांचवे दिन की हां भर दी, धरम पत्नी बोली अपना तो, तुम्हें होश नहीं है, इस खाटू वाले के पीछे पागल हुए पड़े हो, मेरी बेटी की भी जित्गी खराब करा है, कहां से आएं में पचास हजार उपे पांचवे दिन, ती जोरी में पांसो प्या नहीं है, सामने से जवाब आया बगली, जिसने पंतालिस साल तक सांस दे दिया, वो पांचवे दिन तक क्या पचास हजार नहीं दे सकता, बोला देखती हूँ मैं भी, कितनी तुम्हारी मदद करता है, पहने दिन गया, दुकान खोली शटर उठाया, जो जलाई, आएगा, आएगा, लिले चड़ सामरा, पूरा दिन निकल गया, पंदरा सो रुपे का घला, घर गया, घर वाली में ताना दिया, ले आए पचास हजार, चुप चाप खाना खा के सो गया, अगला दिन फिर दुकान खोली, जो चलाई, बाबा जब भी जिसने, तेरा नाम प का राया, तू ने, तू ने उस जीवन को पूरे दिन की कमाई 2,000 रुपे, घर गया, 3500 रुपिया दो दिन में जुडा, तीसने दिन गया, दुकान खोली, कोई पुछने भी नहीं आया, खाली हाथ घर चला गया, चोथे दिन गया, चोथा दिन भी खाली चला गया, लेकिन जब पांचवे दिन आने लगा, घर वाल तुम्हारे इस घाटू वाले की तस्वीर घर से बाहर रख दूंगी अगर नहीं आने कर आएक तो, प्रेमियो, तुपहर का एक बच गया, प्रेमी बैठा है बाबा की जो जला गा आजा आजा शाम बाबाद पूरे माजार का नियम पूरा बजार दुपहर में बंद होगा पूरा बजार दुपहर की रोटी खाने घर जाएगा यह नियम्धा बजार का लेकिन जिसकी लाज आज कसोटी पेखरी उतरने का समय हो उसको फुक कहां से लग जाए वो दुकान खोल के बैठा रहा पूरा बजार बंद अकेला बैठा है तबी बाबा से बोला बाबा अगर आज नहीं आया तो फिर कभी मता ना अगर आज नहीं प्रेमियों 15 मिनिट के बाद एक सफेद कुर्ते बजामे में में एक सेर दोरता हुआ है भाई साफ मैंने अपनी बिटिया का रिष्टा किया है मुझे ठाई लाग की साडिया चाहिए पूरा बाजार बंद है सिर्फ 15 मिनिट में लेकर जानी है मुझे मुझे मेरी मदद कर दीजिए मुझे दुकान से समान दे दीजिए बाबा क्यों नहीं आता साथ वो परिक्षा लेगा परिक्षा लेना उसका हग है उसका अधिकार है लेकिन क्या हम परिक्षा में खड़े नहीं पर सकते साथ बाबा से मांगो बाबा अपने लायक जो समझा महरबानी आपकी आगरा में क्या हमसे बड़े सेठ नहीं बैठे है हमसे अमीर लोग नहीं बैठे क्या बैठे है लेकिन उनके हिस्से में ये सेवा नहीं है उनके हिस्से में ये ताली नहीं है उनकी तकदीर में शाम का नाम नहीं है था हम जिस दिन पैदा हुए थे उस दिर बाबा शाम की कृपा हो गई थी अमपर साथ और बाबा ने कहा था ये बच्चा मेरा है इसको अपने दर से बनाता बिन बोले भगतों की नाव चलाता अपनों के सताएं हैं तेरी शरण में आए हैं हारा हूँ बाबा पर तुझ पे भरोसा है जीतू आई के दिन कहता है सारी दुनिया कहती है हाथ उठाते हैं ताली बजाते हैं क्या होता है दुरापदी पूरा कुणबा बैठा था सारी जब लाज कोई नहीं बचा पाया जब तक खुद खुद सारी को पकड़के खड़ी रही तब तक भी गिर्धारी नहीं आया लेकिन जैसे ही दोनों हाथ उठा दिए गिर्धारी उसे समय आ गया सारी इसलिए ये हाथ उठवाए जाते हैं और जो ताली बजाते हैं बाबा के किर्धन में आते हैं वही आते हैं वही रिजाते हैं वही जो शाम दिवाने हैं मैंने बाबा को बोला था सुनना बाबा को कहना था परिवार मेरा तेरे गुण है गाता दो शीतों में हूँ उन्हें क्यूं सता आता जब परिवार में कोई बिमार होता है तो वो केला बिमार नहीं होता है पुरा परिवार बिमार हो जाता है कि ये कब ठीक होगा अमीर वो नहीं है जिसके घर में पांच लाक रुपे का डाइनिंग टेबल है क्या फाइदा साव ऐसे डाइनिंग टेबल का जिसमें बैठ के कोई रोटी नहीं खाता है अमीर तो वो है जाए घर में चटाई विछी हो मगर पूरा परिवार एक साथ बैठ कर भोजन करता हो अमीर वो है मैं पुना गुजारिश करूंगा आज कृतन से जाने के बाद कल का कल से अपने जीवन का सिस्टम बदलो अपनों से बात करना सीखो आज डॉक्टर से ज्यादा भीड काउंसलिंग वालों के पास है साइकाट्रिस्ट के पास है क्यों हम शरीर से बिमार नहीं है हम दिमाग से परिशान है दिमाग से बिमार है आज किसी को परिवार में धन की जुरुत नहीं है परिवार में जुर्त है तो इज़त की जुर्त है मान मर्यादा की जुर्त है रिस्पेक्ट की जुर्त है आप कि यहां परमान सम्मान देदेना किसी को आप से कुछ नहीं चाहिए साथ बाबा के दरवार में आए हो बाबा से मांग लो कि बाबा हमें भी अपने चननों से लगा रो हमको गले से लगा लो हम गिर रहे हैं उठा लो हम गिर रहे हैं हम तुम्हारे ऐसा वरिया हम तुम्हारे ऐसा हरी बुरे करमों से हमको बजा लो चरिणों से हमको लगा लो हम गिर रहे हैं किसी का जाने का मन है क्या दरवार छोड़े शौर मचा के बताओ कर नहीं है तुम्हारे छोटी छोटी लाते और दिल में बेचैनी आखों में इंतिजार होता है जब किसी को सामरे से प्यार होता है जब किसी को सामरे से प्यार होता है विपिन जी देखो ज़रा कितना टाइम हो रहा मैं तो बड़ी बांद के नहीं आता एक बच गया मौपत के नाम पे लाखों बिमार बैठे हैं लाखों बिमार हो गए ये सामरे को ले जाने के लिए तैयार बैठे ओ पंची बनकर उड़ता है ये दिल जो ओ ठाटू जाकर साबरिये से मिठा दीवानों सी हालत होती है ओ मत पूछों फिर क्या क्या होता है जागतियां के देखा कर सपना जब साबरिया लगता है अपना आप दिल में बेचैनी आँखों में इन्तिजार होता है जब किसी को साबरे से त्यार होता है जब किसी को साबरे से त्यार होता है जब से क्या कहता हूं आज धीरे धीरे जाना रात तू धीरे धीरे जाना देखों जिसको लगता है वो गाना जो ठक गया हो वो मत गाना आननारा हो वो गाना धीरे धीरे जाना रात तू धीरे धीरे जाना मजा सारे भगतों का बिकड जाएगा शाम मुझे से बिच्टर जाएगा यह रात पो एक वजय जो ताली बजा रहे है यह मेरे लिए नहीं बजा रहे है यह आपके लिए बजा रहे है यह जो जैकार लग रही है यह आगरा के सेट की नहीं खाटू नरेश की लग रही है अगर आप इनके साथ नहीं गए तो साहब एक बार जाकर देखो मौज करा देंगे आगरा बार कौन को लेकर जाएगा बाबा को जोरा ताली बज़ा जोर से लगला तार की जाओगे चिठ्धी आई है ठाटू से चिठ्धी आई है बड़े दिनों के बाद मेरे सांवरिये को आई भागया दिनी आदिकता आई है मुझे भी बड़े दिनों के बाद आई है और मैं बताओं क्या होगा खाटू में जरा ताली बजाने खूब सजी खाटू की कलिया रस्ता देख रही थी अखिया आगरा में नहने वाले खाटू कभी कभी आने वाले खाटू कभी कभी जाने वाले आजा उमर बहत है छोटी मैं देदूगा तुझे को रोटी चिटी कर दो खाटू करू के ओंचिAC जा उमसेत सकते तुझे के आने वाले तीस साल का नौजवान खाटू जाया करता दिल्ली में व्यपार करता कभी-कभी किर्टन में भी चला जाता था किसी दोस्त के भढ़काने पे अमरीका चला गया बोला डॉलर में कमाएंगे आजा सब कुछ बेच दिया अमरीका चला गया छे महिने में रुपिया पैसा खतम सड़क पे आ गया जिस मित्र ने बुलाया था उसने ठग लिया और घर से भी निकाल दिया रात को साड़े ग्यारा बजे सड़क पे बैठा कैलिफोर्निया की बाबा को कह रहा है बाबा बस इतना ही बोला बाबा इतने में तो आसमान में लीला घोड़ा न जराने लगिया बोला बाबा मैंने कभी किसी का बुरा नहीं किया ना किसी का कभी धन दबाया जीवन में कुछ भी करना प्रेमियो किसी के हट का धन कभी मत दबा ले ना पांच दस साल मौच कर लोगे लेकिन अगली साथो फीडियो को खराब कर लोगे साथो फीडियो को खराब हो जाएगी धन कमाना अपनी मेहनत का अपने पसीने का किसी के मेहनत की कमाई मत दबा ले ना बाबा को कहने लगा बाबा मैंने कभी किसी का बुरा नहीं किया तो मैं आठ सड़क पर क्यों आ गया बाबा बोला बेटा जब दिल्ली रहता था तो कहके आया था बाबा मुझे अमरीका भेज़ दे तुझे भी साथ लेके जाऊंगा तुझ तो दिल्ली एरपोर्ट पर भुल गया यार मुझे और जैसे यह ख्याल आया एक गाड़ी रुकी लंबी सी अंदर से वाज आई आर यू इंडियन बोला यस भूखे हो बुला हाँ दोखा खाया है बुला हाँ च्छत भी नहीं है बोला नहीं कलकाठी आना भी नहीं बोला नहीं बेट जा और जैसे बैठा तो गाड़ी के पीछे तीन अधारी महिमाती भारी तीन बान धारी महिमाती भारी गाड़ी के पीछे बाबा का निशार वोली यह तीन बान धारी की परिवार मेरा तेरे गुण है गाता दोशी तो मैं हूँ उन्हें क्यों रूलाता दोशी तो मैं हूँ उन्हें क्यों रूलाता उन्हें तुझ पे भरोसा है तुने बाला पोसा है हारा हूँ बाबा पर तुझ पे मैं जीतूंगा एक दिन हारा हूँ आपके लिए गारा हूँ हारी हूँ बाबा पर तुझ पे भरोसा है जीतूंगी एक दिन मेरा दिले कहता है मेरे नाव चला जाओ मेरे मां जी बन जाओ रोते को बाबा शा तुम गले लगा जाओ ऐसा साम विरा मेरा ऐसा साम विरा ऐसा साम विरा विले शाम प्यारे की ने लगे बड़ी पावन पूजिया श्री जया किश्वरी जी ने यहां पर भागवत कथा बाची हजारों वक्तों ने आगरा के जिस कथा के लिए आज दुनिया तरस रही है वो श्री शाम सेवक समीति के तत्वा धान में आगरा नगरी पावन हुई ठाकुर जी स्वयम विरिंदावन से अगरा में आए आज शाम को ही कल हवन होगा जिसके उपलक्ष में आज का ये किर्तन था पूरी इस समीति के लिए एक बार जरा तालिया बुझे इसलिए नहीं कि मुझे बुलाया है मुझे बुलाना बड़ा असान है लेकिन इतना बड़ा आयोजन साथ दिन तक निरंतर करना बड़ा मुश्किल है बड़े-बड़े सेथ हैं दुकानदारी छोड़कर भेक्रियां छोड़कर आपके लिए आपके कानों तक कथा पहुंच जाए इसलिए बैठे जरा तालिया मुझे बड़े-ड़े